जे दोसा में आ रही है जंसभा के लिए किस तरह देखते आप? महिला अत्याचार बड़ा है इतना लॉएन ओर्डर जीरो हो चुका है राजिस्तान में तब वो क्यों नहीं दिखती हैं? रंधंबोर में पिकनिक मनाने चुट्टी मनाने आती हैं लेकिन यहां पर जो भी इंसिडेंट होता है महिला अत्याचार का या बलातकार का या कुछ भी इस तरह से बहुत हो रहा है एक बार भी उन्होंने शकल नहीं दिखाए बिल्कुल है वो तो मैंने कहा यह तो सिर्फ च शकल दिखाने अब यह कोई भी कोई मतलब जिस तरह से यह आ जा रही है यह क्या कहा थी चुनाओ अब है चुनाओ शुरू हो गया अब आप आ रही है नहीं तो आपको हम सब जानते हैं कि इन पूरे पांच सालों में यह एक बार भी नहीं आई कहीं पर भी कोई इंसिडें नहीं है उसके परिवार के लिए आप कभी भी खड़ी हुई उनके साथ कभी भी नहीं हुई कभी नियाय दिलाने का प्रयास भी किया आपने नहीं किया यहां आपकी सरकार थी यह आपका दैत्व था और अब आप आ रही है किसी को भी बदलब शरम आनी चीए इनको इनकी जो पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी को तो अब सत्ता में रहने का अब इनको वोट मांगने का कोई हक नहीं है सत्ता में रहना तो बहुत दूर की बात है यह हम लोग हमारी भार्दी जनता पार्टी का प्रतिनिदी मंडल करॉल ही गया मैं खुद गई प्रताब गड़ आई कहीं भी नहीं और हमको वहां पर फ्रशासन से बहुत लड़ाई करनी पड़ी तब जाके रिपोर्ट दर्ज होती है तब जाके मुआवजा अनाउंस होता है यह आज भी इसके बाद सभा के बाद रंधंबोर जा रही है तो यह सिर्फ यहां पर छुट्टी मनाने आती जन्ता की इनको परवाने